दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel confirm fantasy में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे India versus South Africa first T twenty match आज शाम सात बजे स्टार्ट होगा। तो मैं इस वीडियो में बात करूंगा दोस्तों match results, player stats, venue stats, head to head record, player battle, सब कुछ मैं आपको इन डेप्थ बात करूंगा इस वाले वीडियो में। अगर आप इस वाले मैच में dream11 या फिर किसी भी फैंटेसी साइट पे इन्वेस्टमेंट करते हो, बिल्कुल आप सही वीडियो पे आए हो दोस्तों। ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जिन भाई लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे आपको लाल कलर सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले दोस्तों आप देख लीजिए लास्ट वाले मैच का winning screenshot, India versus Australia का तीसरा टी ट्वेंटी मैच था। यहाँ पर दोस्तों हमने विन किया था एक लाख पचहत्तर हज़ार, प्रॉफिट हुआ दोस्तों इस वाले मैच में एक लाख पाँच हज़ार रुपये। तो टॉस के बाद दोस्तों मैं आपको जो टीम में अपडेट करता हूँ हमारे कंफर्म फैंटेसी टेलीग्राम से पे, जो टीम दोस्तों मैं आपको देता हूँ सेम टू सेम वही टीम के साथ मैं खुद भी जाता हूँ, बिल्कुल फ्री है दोस्तों। आपने अगर ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए वहाँ से फॉलो करते ज्वाइन कर लीजिए। बाकी दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं, आप देख पाओगे टीम न्यूज़, तो यहाँ पे हार्दिक पांड्या रेस्टेड है, दीपक हुड्डा रूल्ड आउट है दोस्तों। बाकी मोहम्मद शमी कोविड पॉजिटिव है दोस्तों, अब अभी तक फिट नहीं हुए तो वो भी रूल्ड आउट हैं। इधर शहबाज अहमद को स्क्वाड में शामिल किया गया, बट मुझे नहीं लगता इनको मौका मिलेगा क्योंकि ऑलरेडी इनके यहाँ पे अक्षर पटेल खेल रहे हैं, स्पिनर बॉलर है ना, अक्षर पटेल हैं, चहल हैं, तो शायद ये बेंच पे बैठेंगे। और एक श्रेयस अय्यर का भी नाम आ रहा है, बट देखते हैं क्या होता है। इधर दोस्तों आप देख पाओगे साउथ अफ्रीका में, तो अगर हम बात करें अभी टेम्बा वो वापस आ चुके हैं, तो कप्तान है दोस्तों, तो ओपन करेंगे। और रेजा हेंड्रिक्स पिछला चार पाँच मैच साउथ अफ्रीका के लिए ओपन कर रहे थे और लगातार चार मैच में हाफ सेंचुरी किए थे ओपन करते हुए। तो भैया टेम्बा बावुमा आप ओपन करेंगे क्विंटन डिकॉक के साथ में, तो वन डाउन बैटिंग करेंगे रेजा हेंड्रिक्स। तो फिर क्या होगा पता है, वन डाउन जो बैटिंग करने वाले थे रिले रोसो, उनका पत्ता साफ हो जाएगा, वो बेंच पे बैठेंगे, ठीक है। तो रिले रोसो का जगह फिर नहीं बनेगा जब Reeza Hendricks one down batting करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ होगा साउथ अफ्रीका में चेंजेस। बाकी दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं मैच का जो ग्राउंड होगा ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम तिरुवनंतपुरम में, और इस वाले वेन्यू पे एक बॉलिंग फ्रेंडली पिच है। हालांकि लास्ट दो टी ट्वेंटी मैच हुआ था ना, ओनली दो मैच हुआ है, सिर्फ दो मैच इंटरनेशनल मैच। तो लास्ट जो मैच हुआ था इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ का, तो 170 प्लस स्कोर बना था, ठीक है। बाकी यहाँ पे दोस्तों हम बात करते हैं वेदर फोरकास्ट, तो थोड़ा बहुत बारिश जो कि है मैच के दौरान इंटरप्ट कर सकता है। और बाकी दोस्तों आप देख लीजिए इस वाले वेन्यू पे जो टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैच हुआ है ना, जैसे कि आईपीएल वगैरह चौदह मैच हुआ है, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करते हुए पाँच मैच विन किया गया और सेकंड बैटिंग करते हुए नौ मैच विन किया गया। और फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज स्कोर है वन ट्वेंटी सेवन स्कोरिंग पैटर्न दोस्तों आप देख लीजिए 150 रन के नीचे आठ बार बना है, 152 169 का स्कोर चार बार और 172 189 का स्कोर एक बार और 190 का एवरेज स्कोर मात्र एक ही बार बना है। बाकी दोस्तों हम बात करते हैं टीम कंपैरिजन, तो आप देखोगे पिछला 10 मैच में इंडिया की टीम दोस्तों 70% मैच विन करी है, वहीं दोस्तों साउथ अफ्रीका पिछला 10 मैच में 70% मैच विन करी है। दोनों का अगर आप देखोगे एवरेज स्कोर तो दोनों का बिल्कुल सिमिलर है, 177 इंडिया का, वहीं साउथ अफ्रीका 175। हाई स्कोर दोस्तों दोनों टीमों के बीच, दोनों टीमों का जो बना है ना अब तक, इंडिया ने बनाया दोस्तों 212 रन, बाकी यहाँ पे इनका भी बिल्कुल सेम है दोस्तों 212 रन। लोवेस्ट स्कोर दोनों का बिल्कुल सिमिलर, तो सब कुछ सिमिलर दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त मैच होगा, टक्कर का मैच होगा। और वहीं लास्ट दस मैच में अगर आप देखोगे हेड टू हेड में तो पाँच पाँच मैच दोनों टीम विन करी है और पिछला पाँच मैच का फॉर्म देखोगे तो इंडिया टीम दो मैच लॉस करी है और तीन मैच विन करी है। साउथ अफ्रीका दोस्तों एक मैच लॉस करी है और चार मैच विन करी है। तो काफ़ी टक्कर का मैच होगा दोस्तों, शानदार मैच होगा। यहाँ पे हेड टू हेड के अगर बात करें तो इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच टोटल 19 बार हुआ है, जिसमें इंडिया की टीम 11 बार विन करी है, साउथ अफ्रीका मात्र 8 बार। फर्स्ट बैटिंग करते हुए दोस्तों यहाँ पे इंडिया की टीम 8 मैच विन करी है, 158 का एवरेज है और साउथ अफ्रीका दोस्तों दो मैच विन करी है, 159 का एवरेज है। सेकंड बैटिंग करते हुए इंडिया की टीम तीन मैच विन करी है, 128 का एवरेज है और साउथ अफ्रीका चेज करते हुए छः मैच विन करी है, 152 का एवरेज है। यानी साउथ अफ्रीका सेकंड बैटिंग करती है तो फिर दोस्तों हाई चांस है कि साउथ अफ्रीका इस मैच को विन कर जाएगी। बाकी दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ पे ये है इंडिया टीम का प्लेइंग इलेवन प्लस यहाँ पे प्लेयर्स का स्टेट्स। तो यहाँ पे दोस्तों जो ओपन करेंगे आप सभी लोग देखोगे रोहित शर्मा टीम के कप्तान होंगे, राइट हैंड बल्लेबाज, काफ़ी एक्सपीरियंस बल्लेबाज। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ क्या रहा था, 46 स्कोर रहा था दोस्तों सेकंड मैच, जो कि इनका ये टॉप स्कोर है। बाकी दोस्तों आप देख लीजिए 17 का स्कोर और यहाँ पे 11 का स्कोर, इधर 72 का स्कोर दिख रहा होगा। बाकी और कुछ खास तो स्कोर है नहीं, ज़्यादातर मैच फ्लॉप ही रहते हैं। इसके बाद साथ में ओपन कर रहे हैं लोकेश राहुल, इनका भी फॉर्म कुछ खास है नहीं। फर्स्ट मैच 55 का स्कोर था, बाकी पिछला दो मैच ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ देख लीजिए 10 और 1 का स्कोर है। इससे पहले 62 का स्कोर, बाकी यहाँ पे दोस्तों 36 30 का स्कोर है। वन डाउन जो बैटिंग कर रहे हैं विराट कोहली दोस्तों, राइट हैंड बल्लेबाज, लास्ट मैच 63 का स्कोर किए। बाकी यहाँ पे दोस्तों देख पाओगे शुरू के दो मैच कुछ खास कर नहीं पाए। बाकी यहाँ पे देख पाओगे 122 का स्कोर दोस्तों, यहाँ पे फिर 60, 59, 35, तो धीरे धीरे फॉर्म में आ चुके हैं। स्मॉल टीम में आप इनको जरूर पिक करना। सूर्य कुमार यादव काफ़ी ज़बरदस्त बल्लेबाज दोस्तों, लास्ट मैच 69 का स्कोर किए। बाकी लास्ट सेकंड मैच जीरो रन, उससे पहले 46 और यहाँ पे 68 और यहाँ पे 76। तो प्लेयर काफ़ी धाकड़ है। अगर इंडिया का टॉप थ्री कोलैप्स करता है तो सूर्य कुमार यादव के पास अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी होगा बड़ा स्कोर करने का। तो अगर आप लेना चाहो तो बिल्कुल आप स्मॉल टीम में ले सकते हो। ऋषभ पंत दोस्तों आप यहाँ पे खेलेंगे और टीम के लिए विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं। हो सकता है Dinesh Karthik as a player खेलें। और यहाँ पे आप इनका रिसेंट फॉर्म दे लीजिए, कुछ खास है नहीं, 44 का स्कोर और यहाँ पे 125, का स्कोर जो कि टेस्ट मैच में है। इसके बाद दोस्तों अक्षर पटेल दोस्तों आप देख पाओगे, और सॉरी दिनेश कार्तिक यहाँ पे यहाँ पे देख लीजिए फिनिशर का रोल निभाते हैं, कुछ खास है नहीं, 41 का स्कोर टॉप स्कोर है। इसके बाद अक्षर पटेल दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ पे इनका रिसेंट फॉर्म, थोड़ा बहुत बल्लेबाजी कर सकते हैं। लास्ट मैच इन्होंने तीन विकेट निकाला है, लास्ट सेकंड मैच दो विकेट, फर्स्ट मैच यहाँ पे तीन विकेट। तो ये तीन जो मैच है ना ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले थे और काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा था। इससे पहले दो विकेट, फिर एक विकेट, तीन विकेट। हर्षल पटेल दोस्तों राइट आर्म फास्ट बॉलिंग करते हैं, 20 मैच में 24 विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म दे लीजिए यहाँ पे एक विकेट, दो विकेट, एक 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 एक, यहाँ पे चार विकेट और एक विकेट। यहाँ पे Arshdeep Singh left arm fast bowling करते हैं और डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए नजर आ जाएंगे। रिसेंट फॉर्म आप इनका देख लीजिए यहाँ पे लास्ट मैच एक विकेट, बाकी इससे पहले एक एक, फिर दो तीन और यहाँ पे एक एक और यहाँ पे दो विकेट। यहाँ पे दोस्तों नंबर दस पे Jasprit Bumrah right arm fast bowling करते हैं, सेवेंटी विकेट्स निकाल चुके हैं सिक्सटी मैचेस में। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए यहाँ पे जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, छः विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट। स्मॉल टीम में आपके लिए मस्ट है पिक होंगे। नंबर ग्यारह पे यूजी चहल दोस्तों लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं, 69 मैच में 85 विकेट्स इनका नाम है। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए यहाँ पे लास्ट मैच एक विकेट, उससे पहले एक तीन एक जीरो चार एक और यहाँ पे दो विकेट। बाकी दोस्तों हम बात करते हैं साउथ अफ्रीका टीम का प्लेइंग इलेवन प्लस यहाँ पे प्लेयर्स का स्टेट। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पाओगे जो कि ओपन कर रहे हैं क्विंटन डिकॉक होंगे, टीम के लिए विकेट कीपिंग करते हैं। रिसेंट फॉर्म उनका कुछ खास यहाँ पे है नहीं, लास्ट सेकंड मैच 74 का स्कोर रहा था, बाकी लास्ट फोर्थ मैच 64 का स्कोर और इधर 44, बाकी 24 और इधर 37 का स्कोर। चलेंगे तो बड़ा स्कोर कर जाएंगे, बाकी अदरवाइज 10-20 रन के अंदर ही आउट हो जाएंगे। इसके बाद टेम्बा बावुमा टीम के कप्तान दोस्तों साथ में ओपन करेंगे। 25 मैच में दोस्तों आप देख लीजिए पाँच सौ बासठ रन है। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए 67 और यहाँ पे 93 और यहाँ पे 37। तो यही कुछ स्कोर है पिछला 10 मैच में। और इसके बाद Reeza Hendricks one down batting करेंगे दोस्तों और बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। आप देख लीजिए 74, 70, 53, 57। तो लगातार दोस्तों चार मैच में इन्होंने हाफ सेंचुरी कराया। लास्ट मैच भी हाफ सेंचुरी कर देते हैं, बस आठ रन से चूक गए। तो बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, आप स्मॉल टीम में इनको ज़रूर पिक करना। इसके बाद Aiden Markram part time bowling कर लेते हैं, प्लस बैटिंग काफ़ी ज़बरदस्त। यहाँ पे 56, 51, 77 ये तीन बड़ा स्कोर है पिछला 10 मैच में। इसके बाद टी एस स्टब्स दोस्तों फिलहाल आपने देखा होगा ऑक्शन में काफ़ी महंगे बिके हैं। जो साउथ अफ्रीका का आईपीएल का मैच समझो हो रहा है तो उस ऑक्शन में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए यहाँ पे उतना कुछ खास तो है नहीं, अगर ज़्यादा बॉल खेलने का मौका मिलेगा तो अच्छा स्कोर कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में आप इनको ट्राई करना। डेविड मिलर दोस्तों लेफ्ट हैंड बल्लेबाज जो कि फिनिशर का रोल निभाएंगे। रिसेंट फॉर्म आप इनका दे लीजिए 34, 60 और यहाँ पे दोस्तों 24। ग्रैंड लीग में ट्राई करना। ड्वेन पीटर्स या फिर एंडल फुंकाबो खेल सकते हैं, तो हाई चांस है ड्वेन पीटर्स को मौका मिलेगा जो कि बैटिंग के साथ बॉलिंग करते हैं। 29 मैच में दो Run plus thirty two wickets इनका नाम है। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, लास्ट मैच पंद्रह रन दो विकेट, नौ रन जीरो विकेट, सत्ताईस रन तीन विकेट, दो रन एक विकेट, तीन run zero wicket. Kagiso Rabada right arm fast bowling करते हैं, छियालीस मैच में बावन विकेट। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, काफ़ी ज़बरदस्त, चार विकेट, एक दो पाँच दो एक, यहाँ पे फिर एक एक विकेट। इसके बाद Keshav Maharaj left arm off spin bowling करते हैं, अठारह मैच में पंद्रह विकेट है दोस्तों, पिछला दो मैच से लगातार दो दो विकेट, फिर यहाँ पे फिर बीच वाले दो मैच में दो दो विकेट, इसके बाद दोस्तों एक दो एक। यहाँ पे ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, स्मॉल टीम में डिफरेंशियल पिक होंगे। नोकिया दोस्तों नंबर दस पे जो कि गति के लिए जाने जाते हैं, बाईस मैचेस में तेईस विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, काफ़ी ज़बरदस्त है। एक फिर लगातार दोस्तों तीन मैच में तीन तीन विकेट इनके नाम है। फिर यहाँ पे दोस्तों एक दो और यहाँ पे चार एक, स्मॉल टीम में तगड़े पिक होंगे। नंबर ग्यारह पे Tabraiz Shamsi, left arm chinaman bowler, 56 match में 69 विकेट्स। रिसेंट फॉर्म इनका भी काफ़ी शानदार दिख रहा है। लास्ट सेकेंड मैच चार विकेट निकाले थे, लास्ट सेकेंड मैच दो विकेट, फिर यहाँ पे एक एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट और यहाँ पे एक विकेट। बाकी दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं प्लेयर बैटल, तो आप देख पाओगे Virat Kohli one to one batting करेंगे, इनके सामने Tabraiz Shamsi left arm chinaman bowler, इक्कीस गेंद में अठारह रन अट्ठाईस रन देकर इन्होंने एक बार आउट किया है। इसके बाद दोस्तों रबाडा जो कि ग्यारह गेंद में बारह रन देकर इन्होंने एक बार आउट किया है। बाकी ड्वेन पीटर्स आउट नहीं कर पाए। ऋषभ पंत दोस्तों लेफ्ट हैंड बल्लेबाज जो कि पाँच नंबर पर खेलेंगे और इनके सामने दोस्तों आप देख पाओगे ड्वेन पीटर्स होंगे, इक्कीस गेंद में पैंतीस रन देकर इन्होंने एक बार आउट किया। बाकी तबरेज शम्सी रबाडा आउट नहीं कर पाए। अभी दोस्तों आप देख पाओगे यहाँ पे दिनेश कार्तिक जो कि फिनिशर का रोल निभाते हैं, इनके सामने होंगे ड्वेन पीटर्स जो कि बारह गेंद में छत्तीस रन देकर इन्होंने एक बार आउट किया है। इसके बाद केशव महाराज, नोकिया, तबरेज शम्सी आउट नहीं कर पाए। अक्षर पटेल दोस्तों लेफ्ट हैंड बल्लेबाज, इनके सामने जो कि होंगे नोकिया, नौ तीन गेंद में एक रन देकर इन्होंने एक बार आउट किया है। अब आप देख पाओगे साउथ अफ्रीका का बैट्समैन, इंडिया का bowler Quinton de Kock left hand बल्लेबाज है, इनके सामने जो कि दीपक चहर दोस्तों अगर खेलेंगे तो आप देख लीजिए अठारह गेंद किए, अठारह रन दिए बट आउट नहीं कर पाए। अक्षर पटेल छः गेंद में पाँच रन देकर इन्होंने एक बार आउट किया है। टेम्बा बावुमा दोस्तों राइट हैंड बल्लेबाज ओपन करेंगे, यूजी चहल ने छः गेंद में छः रन देकर एक बार आउट किया है। रेजा हैंड्रिक्स दोस्तों वन डाउन बैटिंग करेंगे, इनके सामने दोस्तों यहाँ पे दीपक चहल सोलह गेंद में पंद्रह रन देकर एक बार आउट किया है। बाकी यहाँ पे यूजी चहल और यहाँ पे जसप्रीत बुमराह आउट नहीं कर पाए। अब आप देख पाओगे दोस्तों यहाँ पे होंगे हेनरिच क्लासेन, अगर खेल जाते हैं तो देख लीजिए राइट हैंड बल्लेबाज है, इनके सामने जो कि होंगे यूजी चहल, चौंतीस गेंद में अस्सी रन दिए हैं भैया, मतलब कि डबल से भी ज़्यादा, और दो बार आउट किए हैं। अक्षर पटेल यहाँ पे 21 गेंद में चौंतीस रन दिए, आउट नहीं कर पाए। हर्षल पटेल यहाँ पे 16 गेंद में 16 रन देकर इन्होंने एक बार आउट किया है। डेविड मिलर दोस्तों लेफ्ट हैंड बल्लेबाज इनके सामने जो कि हर्षल पटेल भैया काफ़ी परेशान करते हैं इनको, बारह गेंद में सत्रह रन देकर इन्होंने दो बार आउट किया है। बाकी यूजी चहल, अक्षर पटेल आउट नहीं कर पाए। अभी दोस्तों हम देखते हैं पिछला तीन मैच का हेड टू स्टेट। तो लास्ट टाइम जब आपस में दोनों टीमें भिड़ी थी तो इंडिया की टीम दोस्तों पहले बैटिंग करते हुए 169 का स्कोर करती है और इंडिया इस वाले मैच को 82 रन से विन कर लेती है। इस वाले मैच में दोस्तों आप देख पाओगे हार्दिक पांड्या खेले थे 46 स्कोर, बट फिलहाल यहाँ पे स्क्वाड में है नहीं। दिनेश कार्तिक इस वाले मैच में हाईएस्ट स्कोर किए थे 55 का स्कोर। तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना आप इस वाले मैच में। आवेश खान इस मैच खेले थे, चार विकेट निकाले। यूजी चहल को यहाँ पे दो विकेट मिला, क्विंटन डिकॉक चौदह रन, बाकी राजीव एंडरसन ट्वेंटी का स्कोर, लुंगी निगडी दो विकेट और यहाँ पे नोकिया एक विकेट। दोस्तों लास्ट सेकेंड हेड टू हेड में यहाँ पे इंडिया की टीम फिर से बैटिंग करते हुए 179 का स्कोर करती है और इस बार फिर से यहाँ पे फर्स्ट बैटिंग करते हुए इंडिया 48 रन से विन कर लेती है। गायकवाड़ स्क्वाड में है नहीं, ईशान किशन स्क्वाड में है नहीं, हर्षल पटेल दोस्तों खेलेंगे, चार विकेट निकाले थे। यूजी चहल दोस्तों यहाँ पे तीन विकेट निकाले थे। रेजा हैंडिस 23 का स्कोर, कलासन 29 का स्कोर, ड्वेन पीटर्स 20 रन दो विकेट, तबरेज शम्सी को एक विकेट मिला था। Last third head to head में दोस्तों आप देखोगे साउथ अफ्रीका चार विकेट से विन करी थी। यहाँ पे अय्यर तो हाँ अय्यर हैं स्क्वाड में और शामिल किए गए दोस्तों, खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे वो फिलहाल कहना मुश्किल है। बाकी दिनेश कार्तिक थर्टी का स्कोर, भुवनेश्वर यहाँ पे स्क्वाड में नहीं है। चहल को दोस्तों यहाँ पे एक विकेट मिला था। तिम्बा बोमा थर्टी फाइव का स्कोर, कलासन दोस्तों इस वाले मैच में एट्टी वन का स्कोर किए थे। नोकिया को दोस्तों यहाँ पे दो विकेट मिला था, रबाडा को एक विकेट मिला था। बाकी दोस्तों आफ्टर टॉस जो मैं आपको टीम में चेंजेस करूंगा, मैं इसका डायरेक्ट अपडेट आपको हमारे कंफर्म फैंसी टेलीग्राम से भी करूंगा। अगर आपने लोगों ने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए वहां से फॉलो करते ज्वाइन कर लीजिए। और दोस्तों अब हम बात करते हैं आपके लिए कंफर्म dream11 team. चलिए दोस्तों हम बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर में आपके सामने जो ऑप्शन है आप देख पाओगे Quinton de Kock, Dinesh Karthik, Heinrich Klaasen और यहाँ पे ऋषभ पंत। तो दिनेश कार्तिक और ऋषभ पंत भैया दोनों जो कि है ना खेलेंगे और ऋषभ पंत का जो बैटिंग ऑर्डर होगा पाँच नंबर पे प्लस टीम के लिए विकेट कीपिंग करेंगे और Dinesh Karthik as a player खेलेंगे, फिनिशर का रोल निभाएंगे, छः नंबर या सात नंबर पे बल्लेबाजी करने आएंगे। तो ऋषभ पंत अगर आप स्मॉल टीम में लेते हो तो थोड़ा सा रिस्की चॉइस होगा, आप ग्रैंडिंग में ट्राई करना क्योंकि रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास है नहीं। बाकी फिलहाल स्मॉल टीम में सबसे सेफेस्ट चॉइस होंगे क्विंटन डिकॉक। दोस्तों साउथ अफ्रीका के लिए ओपन करेंगे प्लस विकेट कीपिंग करेंगे, तो इससे बेहतरीन चॉइस आपके लिए और कोई नहीं है। बाकी क्लासन भैया अगर खेलते हैं तो आप इनको ग्राइंडिंग में ट्राई करना। लास्ट थर्ड हेड में दोस्तों 81 का स्कोर किए थे। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बैटिंग में। दोस्तों यहाँ से हम पिक करेंगे Virat Kohli, one down batting कर रहे हैं, बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। इसके बाद सूर्य कुमार यादव चार नंबर पे खेलेंगे, आप इनको ले सकते हो, बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाज। इसके बाद लोकेश राहुल को हम पिक कर रहे हैं और यहाँ पे रेजा हेनरिक्स जो कि हाई चांस है वन डाउन बैटिंग करेंगे।
तो ये मेरे तीन बेहतरीन बल्लेबाज हो गए। आपके सामने जो ऑप्शन है रोहित शर्मा दोस्तों 65% सिलेक्शन है, ओपन करेंगे और इनके पास बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है बड़ा स्कोर करने का, तो अगर आप इनको लेना चाहो तो बिल्कुल आप ले सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे टेम्बा बावुमा टीम के कप्तान दोस्तों 17% सिलेक्शन है, ओपन करेंगे दोस्तों, अगर आप लेना चाहते हो ले सकते हो, डिफरेंशियल पिक होंगे। ग्रैंडिंग में आप इनको ज़रूर ट्राई करना। इसके अलावा डेविड मिलर ग्रैंडिंग के लिए बेहतरीन चॉइस होंगे। रिले रोसो यहाँ पे अगर हाई चांस है कि बेंच पे बैठेंगे, नहीं खेलेंगे, टी स्टेप्स खेलेंगे दोस्तों, तो आप इनको ग्रैंडलिंग में ट्राई करना। चलिए दोस्तों बात करते हैं ऑलराउंडर में। यहाँ से हम पिक करेंगे अक्षर पटेल, इसके बाद डुवेन पेटरस जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेते हैं। एडन मार्करम दोस्तों आप इनको ले सकते हो जो कि चार नंबर पे खेलेंगे, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है और 76% सिलेक्शन है और पार्ट टाइम बॉलिंग भी करते हैं, तो आप लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी इसके अलावा दीपक हुड्डा अनअवेलेबल दोस्तों यहाँ पे ऑलरेडी बता रखा है। शहबाज अहमद अगर खेलते हैं तो आप इनको ट्राई करना ग्राउंडिंग में, हालांकि कम चांस है खेलने के। बाकी दोस्तों बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में, यहाँ से हम पिक करेंगे Jasprit Bumrah, Kagiso Rabada, Yuzi Chahal, Nortje और इसके बाद दोस्तों यहाँ से हम पिक करेंगे हर्षल पटेल जो कि चार विकेट निकाले थे last second head to head match में। इसके अलावा Arshdeep Singh left arm fast bowling करते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त चॉइस होंगे, आप इनको ले सकते हो। दीपक चाहर या फिर हर्षल पटेल, दोनों में से कोई एक ही प्लेयर खेलेगा। मुझे लग रहा है हाई चांस कि हर्षल पटेल को मौका मिलेगा, तो मैं फिलहाल हर्षल पटेल को टीम में पिक किया हूँ। बाकी इसके अलावा और कुछ खास तो है नहीं। फेरनेल यहाँ पे बेंच पे बैठेंगे, केशव महाराज खेलेंगे तो ग्रैंडलिंग में ट्राई करना, left arm off spin bowling करते हैं। और दोस्तों यहाँ पे हम चलिए नेक्स्ट करते हैं, कैप्टन के बारे में बात करते हैं। तो भैया आप किसको कैप्टन करना चाहोगे? ऑलराउंडर में आप यहाँ पे हार्दिक पांड्या तो है नहीं कि आप उनको कैप्टन कर दोगे। अब यहाँ पर दोस्तों बैटिंग में अगर आप करना चाहो कैप्टन तो आप विराट कोहली को कर लीजिए, जो कि बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं और यहाँ पे आठ परसेंट लोगों ने पहले से ही कैप्टन कर रखा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे वाइस कैप्टन यहाँ पे आप जो कि कर सकते हो दोस्तों अक्षर पटेल को 20 परसेंट लोगों ने कैप्टन कर रखा है। क्यों? क्योंकि लगातार बेहतरीन विकेट्स निकालते जा रहे हैं, दो विकेट तीन विकेट हर मैच में, तो इसीलिए ज़्यादातर लोगों ने इनके ऊपर भरोसा जताया है। बाकी इसके अलावा दोस्तों मैं वाइस कैप्टन के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा तो यहाँ पे क्विंटन डिकॉक भी बेहतरीन चॉइस होंगे, जो कि दोस्तों ओपन करेंगे, लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है और ज़्यादातर आईपीएल मैचेस इंडिया में खेलते हैं, तो इनको अच्छे से पता है किस बॉलर को कैसे खेलना है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ इनको आप बीसी कर लीजिए, या फिर आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन में यहाँ पे इंटरचेंज करना बिल्कुल आप कर सकते हो। Quinton de Kock captain, vice captain जो कि विराट कोहली। बाकी चलिए दोस्तों हम आपको टीम का प्रीव्यू दिखाते हैं, आप देख लीजिए ये रहा टीम का प्रीव्यू। फिलहाल मैं आपको स्क्रीन से हट जाता हूं ताकि अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप फटाफट आप ले, ले पाओगे। यहाँ पे अगर आप गौर से देखोगे तो मैंने ज़्यादातर बॉलर्स पे ध्यान दिया है, क्योंकि पिच जो कि है ना बॉलिंग फ्रेंडली पिच है। अगर बैटिंग फ्रेंडली पिच रहता तो फिर दोस्तों मैं अपनी टीम में रोहित शर्मा को पिक करता और एडम मार्करम को पिक करता, बहुत ही, और फिर सूर्य कुमार यादव, ये तीन जो ऐसे प्लेयर हैं जो कि बैटिंग फ्रेंडली पिच पे बेहतरीन स्कोर कर जाते हैं।
इसलिए दोस्तों मैंने बॉलिंग फ्रेंडली पिच है तो मैंने पांच बॉलर्स पिक किए हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे बॉलर्स हैं। तो स्क्रीनशॉट आपने ले लिया है और टॉस के बाद दोस्तों मैं आपको टीम में जो अपडेट करूंगा हमारे कंफर्म फैंटेसी टेलीग्राम से पे लिंक दोस्तों आपको पता है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, चाहिए वहाँ से फॉलो करते ज्वाइन कर लीजिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।